हाय एवरीवन, तो दोस्तों I think आप सभी Lalit Narayan Mithila university Darbhanga part third English honours के स्टूडेंट्स होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग paper 7 poem explanation question का रिव्यू करेंगे। 2017 से लेकर के 2022 तक पोएम से जितने भी एक्सप्लेनेशन का सवाल पूछा गया है पेपर 7 में, उन सभी क्वेश्चन पेपर का रिव्यू करेंगे। साथ ही साथ आपको बताएंगे कि एक्सप्लेनेशन का सवाल किस पोएम से लिया गया है और उनके राइटर कौन है, यानी कि बेसिक इन्फॉर्मेशन हम आपको देंगे जो आपको अपकमिंग एग्जाम में काफ़ी हेल्प करेगा। तो चलिए अब हम क्वेश्चन पेपर का रिव्यू करना शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, पेपर 7 में टोटल 4 एक्सप्लेनेशन के सवाल पूछे जाएंगे और उन 4 एक्सप्लेनेशन में से एक सवाल पोएम से भी आएगा। अगर आप पैटर्न के बारे में कहोगे तो मैं आपको यहीं पे क्लियर करा दूं, पेपर 7 में पहला नंबर सवाल जो आएगा और उसमें ए नंबर का जो सवाल होगा वही पोएम सेक्शन से होगा और अभी तक का यही पैटर्न है। जब भी सवाल आया है उनमें ए नंबर का सवाल पोएम से ही रहा है, इसीलिए आप लोग मान के चलना कि यही पैटर्न नेक्स्ट एग्जाम में भी रहेगा। तो चलिए अब हम क्वेश्चन पेपर का रिव्यू करते हैं और सबसे पहले 2022 का क्वेश्चन पेपर का रिव्यू करते हैं। लेटेस्ट एग्जाम हुआ है और लेटेस्ट पैटर्न से हम आपको हर एक चीज़ यहाँ पे बताना शुरू करते हैं। देखिए 2022 में ए नंबर का जो सवाल आया हुआ है, ये सवाल है may the sins of your previous birth be burned. ये जो लाइन आप देख रहे हो पोएम का, ये लाइन लिया गया है नाइट ऑफ स्कॉर्पियन पोएम से और इस पोएम के राइटर है निज़ीम इज़िकिल। यानी कि ये जो आप लाइन देख रहे हो ये नाइट ऑफ स्कॉर्पियन पोएम से लिया गया है और इसके राइटर कौन है, निज़ीम इज़िकिल। तो ये हो गया ए नंबर का सवाल। इसी में और करके जो सवाल आया हुआ है 2022 में, वो सवाल है full are my pitchers and four to carry lone is the way and long. ये जो लाइन आप देख रहे हो ये लाइन लिया गया है विलेज सॉन्ग पोएम से और विलेज सॉन्ग पोएम के राइटर कौन है, राइटर है सरोजनी नायडू। तो दोस्तों आपने समझा कि 2022 में जो सवाल आया उनमें पहला नंबर का जो सवाल आया ये आया नाइट ऑफ स्कॉर्पियन से, जिसके राइटर निज़ीम इज़िकिल है। और, और करके जो सवाल आया 2022 में वो सवाल आया विलेज सॉन्ग पोएम से और इनके राइटर सरोजनी नायडू। तो ये हो गया 2022 का क्वेश्चन पेपर। चलिए अब हम 2021 का क्वेश्चन पेपर आपके बीच शेयर करता हूँ। 2021 में आया सवाल ए नंबर में, And ceaseless gazing on the thousand showers of ill that inundate this world of ours has. ये जो आप सवाल देख रहे हो एक्सप्लेनेशन का, ये पूछा गया है सोनेट टू the moon से, और सोनेट टू the moon एक पोएम है और इसके राइटर कौन है? इसके राइटर है एच एल बी डिरोजियो। तो ये वहां से सवाल हो गया। ए नंबर में ही और करके जो सवाल आया है, in him dot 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 the hungry haste of rivers in me, ये जो लाइन देख रहे हो ये लाइन आया हुआ है एन इंट्रोडक्शन पोएम से। एन इंट्रोडक्शन पोएम किसके द्वारा लिखा गया है? ये लिखा गया है कमला दास जी के द्वारा। यानी कि 2021 में जो सवाल आया उनमें पहला जो सवाल आया है ये आया है sonnet to the moon poem से, जिसके राइटर एच एल बी डिरोजियो है। और, और करके जो सवाल आया हुआ है ये आया हुआ है इंट्रोडक्शन पोएम से। पोएम का नाम है एन इंट्रोडक्शन और इनके राइटर कौन हो गए? कमला दास। तो ये 2021 का क्वेश्चन पेपर हो गया। 2020 में जो सवाल आया है वो आया हुआ है ए नंबर में, I am no more a vassal of the flesh, a slave to nature and her leaden rule, I am caught no more. ये जो सवाल आया हुआ है ना, ये जो आप लाइन देख रहे हो ये लाइन ट्रांसफॉर्मेशन पोएम का है। और ट्रांसफॉर्मेशन पोएम किसके द्वारा लिखा गया है? ट्रांसफॉर्मेशन पोएम लिखा गया है श्री अरविंदो के द्वारा, यानी अरविंद घोष जी के द्वारा लिखा गया है, वहीं का ये लाइन है। और, और करके जो सवाल आया हुआ है 2020 में, ये सवाल है their oyster eyes stare like those caught in a net. और ये जो सवाल है ना, ये सवाल लिया गया है डाउन एट प्यूरी, एक पोएम का नाम है, वहीं से लिया गया है। और डाउन एट प्यूरी के जो राइटर है उनका नाम है जयंत महापात्र। तो ये हो गया 2020 का क्वेश्चन पेपर। 2020 वाले में आपने क्या देखा कि 2020 में जो पहला सवाल आया हुआ है ये आया हुआ है ट्रांसफॉर्मेशन पोएम से, जिसके राइटर है अरविंद घोष। और, और करके जो सवाल आया हुआ है ये आया हुआ है डाउन एट प्यूरी पोएम से, जिसके राइटर है जयंत महापात्र। चलते हैं अब हम 2019 के क्वेश्चन पेपर की ओर। देखिए 2019 में जो ए नंबर का सवाल आया हुआ है ये सवाल है no it is that thou art too near the earth ever to witness rosy pleasures worth. ये जो सवाल आप देख रहे हो 2019 का, ये लिया गया है sonnet to the moon poem से।
और sonnet to the moon poem के राइटर कौन है? राइटर है एच एल बी डिरोजियो। और इसी में और करके जो एक और सवाल आया हुआ, ये सवाल है waiting for their men's return till even the shadows roll up their contours and are gone beyond the hills. ये जो लाइन देख रहे हो ये लाइन है इंडियन वीमेन पोएम का। और इंडियन वीमेन जो पोएम है किसके द्वारा लिखा गया है? ये लिखा गया है शिव के कुमार के द्वारा। यानी कि दोस्तों 2019 में जो पहला एक्सप्लेनेशन का सवाल आया हुआ है पोएम से, ये है सोनेट टू the moon से, जिसके राइटर है एस एल बी डिरोजियो। और इसी में और करके जो सवाल आया हुआ है ये आया हुआ है इंडियन वीमेन से, जिसके राइटर है शिव के कुमार। तो ये 2019 का क्वेश्चन पेपर हो गया। अब 2018 के क्वेश्चन पेपर की ओर हम लोग आते हैं। 2018 के क्वेश्चन पेपर में ए नंबर का जो सवाल है आप लोग देख रहे होंगे, सवाल है and ceaseless gazing on the thousand showers of ill that inundate this world of ours. ये जो एक्सप्लेनेशन का सवाल है ये लिया गया है सोनेट टू the moon से। और सोनेट टू the moon के राइटर कौन है? इसके राइटर है एच एल बी डिरोजियो। और इसी में जो और करके सवाल आया हुआ है patiently they sit like empty pitcher on the mouth of the village wells, ये कहाँ का है? ये है इंडियन वीमेन पोएम का लाइन है। और इंडियन वीमेन जो पोएम है इसके राइटर कौन है? इसके राइटर है शिव के कुमार। यानी कि दोस्तों 2018 में जो पहला सवाल आया है ये आया हुआ है सोनेट टू the moon से, जिसके राइटर है एच एल बी डिरोजियो। और, और करके जो सवाल आया हुआ है इसके राइटर है शिव के कुमार और पोएम का नाम है इंडियन वीमेन। तो ये हो गया 2018 का क्वेश्चन पेपर। अब हम लोग 2017 के क्वेश्चन पेपर की ओर आते हैं। 2017 में ए नंबर में सवाल है don't write in English they said, English is not your mother tongue, why not leave me alone, critics, friends, visiting cousins, every one of you. और ये जो लाइन है ना, ये लाइन लिया गया है एन इंट्रोडक्शन पोएम से। और एन इंट्रोडक्शन पोएम किसके द्वारा लिखा गया है? ये लिखा गया है कमला दास के द्वारा। और इसी में और करके जो सवाल आया हुआ है sweet madness when the youthful brain is seized, ये जो लाइन देख रहे हो ये लाइन लिया गया पोएट्री से। पोएम का नाम है पोएट्री और किसके द्वारा लिखा गया है वो poem poetry? S L B Derozio के द्वारा। यानी कि दोस्तों 2017 में जो सवाल पूछा गया उनमें जो एक्सप्लेनेशन का पहला सवाल पूछा गया पोएम से वो है एन इंट्रोडक्शन पोएम से, जिसके राइटर है कमला दास। और, और करके जो पोएम है जहाँ से लाइन ये लिया गया है ये पोइट्री से लिया गया है। पोएम का नाम है पोइट्री, और इस पोइट्री पोएम के राइटर कौन है? इसके राइटर है एच एल बी डिरोजियो। तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि मैक्सिमम क्वेश्चन रिपीटेड है और LNMU में यही पैटर्न है, क्वेश्चन रिपीट बहुत करते। लॉन्ग क्वेश्चन तो हर दो साल के बाद 80% रिपीट कर ही जाते हैं, बल्कि एक्सप्लेनेशन भी रिपीट करते हैं। इसलिए ये रिपीटेड क्वेश्चन है, इसको आप बढ़िया से कवर कीजिएगा। आप बार-बार कह रहे थे कि एक्सप्लेनेशन क्वेश्चन का रिव्यू करा दीजिए कि कौन क्वेश्चन किस पोएम से लिया गया है, तो मैं आपको यहाँ पे करा दिया। बाद बाकी आपको बता दूं कि अगर पेपर सेवन एक्सप्लेनेशन का कंटेंट चाहिए या फिर किसी भी प्रकार का कंटेंट चाहिए, पार्ट थर्ड English honours का किसी प्रकार का कंटेंट चाहिए, हमारे पास अवेलेबल है, वो आप ले सकते हो। चाहे पार्ट थर्ड का सिलेबस हो, सिलेबस का भी कंटेंट हमारे पास है। पेपर फाइव, सिक्स, सेवन और एट, इन चारों पेपर का क्वेश्चन पेपर का कंटेंट है, क्वेश्चन बैंक है। पेपर एट में जो फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन है, इसका भी कंटेंट हमारे पास है। इसी प्रकार से पेपर सिक्स और पेपर सेवन में ढेरों पोएम है, तो उस पोएम का ओरिजिनल टेक्स्ट का भी पीडीएफ हमारे पास है। Paper five, paper six, paper seven, paper eight का गेस पेपर भी हमारे पास अवेलेबल है, जो कि हैंड रिटन नोट्स है और सिंपल लैंग्वेज में लिखा गया वो नोट्स है। और सम्पूर्ण English का यही रामबाण कंटेंट है, हर साल यहीं से सवाल आते हैं एग्जाम में। और इतना ही नहीं, बल्कि मैं आपको पेपर फाइव से लेकर के पेपर एट तक चारों ऑनर्स पेपर का ढेरों वीडियोस दे दूंगा, जो कि आप में क्लियरिटी लाएगी। बाद बाकी मैं आपको इनके अलावा भी ढेरों कंटेंट दूंगा। तो जिन स्टूडेंट्स को ये कंटेंट चाहिए, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है seven zero four eight nine two eight seven four six. इस नंबर पे आप मुझे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा या फिर इवनिंग में चार बजे के बाद कॉल कीजिएगा, मैं आपको ये अवेलेबल करा दूंगा। Thank you so much दोस्तों।